तो मित्रों, दिन हो या रात, सुबह हो या शाम, आजकल सर्टिफिकेट्स बट रहे हैं भरमार। तो इसी बहाने हमने भी सोचा क्यों ना दिया जाए आप सबको भी फ्री में एक सर्टिफिकेट और साथ ही साथ सिखाया जाए सिखाया जाए हाँ हाँ एक सर्टिफिकेट जनरेट करने वाली वेबसाइट हम कैसे बना सकते हैं जो देगी आपको रंग बिरंगे तरीके तरीके, नहीं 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 सर्टिफिकेट तो ठीक है। Intro.
Coding man, coding man, coding man. Welcome to series Coding Man.
Hola amigos, बोले तो नमस्ते मित्रों। अगर आपको भी चाहिए ये सर्टिफिकेट तो बिंदास होके जाइए insert dot netlify dot app और जाके अपना प्यारा प्यारा नाम डाल दीजिए और बस गेट सर्टिफिकेट को दबा दीजिए और हो जाएगा आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड। आहा, मजे लीजिए। ये आइए आइए चलिए अब हम देखते हैं कि हमने इसे बनाया कैसे है। तो हमने बस बनाया इसे H T M L, C S S और JavaScript में। तो ये बड़ा आसान होने वाला है। तो सबसे पहले हमें ज़रूरत होगी कि हम एक template जनरेट कर ले या एक template बना ले PDF में। तो उसके लिए मैंने यूज़ किया है ये कैनवा का जो काफ़ी पॉपुलर ये डिज़ाइन वाली वेबसाइट है। तो आप कैनवा डॉट कॉम पर जाइए और यहाँ पे एक अकाउंट बना लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च करने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ ऑप्शन में डालिए सर्टिफिकेट, ओके ये रहा। तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको काफ़ी सारे सर्टिफिकेट मिल जाएंगे। तो ये वाला मैंने यूज़ किया है, यहाँ से आप ये भी कोई सा भी आप चूज़ कर सकते हैं। चूज़ करने के बाद क्या कीजिएगा, आपको जैसे जैसे मन करे इसे कस्टमाइज़ कर देना है। और फिर उसके बाद यहाँ जो ये डाउनलोड वाला बटन है और यहाँ से PDF स्टैंडर्ड पे क्लिक करके यहाँ आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बना रखा है। तो एक सेकंड बस मैं आप लोग को दिखा देता हूँ किधर गया हमारा डाउनलोड्स। ये रहा हमारा, किधर गया template, किधर है भाई साहब। बहुत सारे हमने PDF जनरेट करे हैं। तो ये देखिए, ये जो है हमने यहाँ पे ये जगह जो हमने स्पेस छोड़ा है, यहाँ पे हम अपने JavaScript से यहाँ पे टेक्स्ट को ऐड कराएंगे। तो इस तरह से ये लिंक भी आप ऐड कर सकते हैं PDF में। तो बस, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग। तो मित्रों सब, मित्रों जी, मित्रों जी, तो अगर आपको कोड्स चाहिए कि कैसे कैसे क्या क्या कोड में अगर कुछ बीच में दिक्कत हो तो आराम से हमारा ये जो Github रिपॉजिटरी है github dot com slash Shivam joker cert dash generator, यहाँ पे आ जाइएगा आपको। तो यहाँ पे आपको सब कोड मिल जाएगा कि कैसे कैसे हमने क्या क्या फाइल स्ट्रक्चर बनाया है। तो दूसरी चीज़, हमें सबसे पहले हम यहाँ पे लाइब्रेरी का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है, क्या नाम है भाई, Github dot com P D F library. ये जो है हमारा ये लाइब्रेरी है जिससे हम PDF बना सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इनकी ये एक वेबसाइट भी है, तो यहाँ पे आप चलिए देखिए जाके PDF-lib. तो यहाँ से आप ये कोड बता रहे हैं कि कैसे कैसे आप कर सकते हैं। तो लाइब्रेरी को ज़रूर एक स्टार दे दिया कीजिए। यहाँ Github पे कैसे स्टार देते हैं, यहाँ Github पे यहाँ पे स्टार पे क्लिक कर दीजिए, मैंने ऑलरेडी दे दिया है, ही ही ही। ओके, तो चलिए आ जाइए ये ये वेबसाइट पे। तो यहाँ पे आप इंस्टॉल पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप देखिए npm के साथ भी कर सकते हैं वेब पैक या पार्सल को सेटअप करके, और या तो आप UMD मॉड्यूल जो कि हम काम करने जा रहे हैं ताकि आप लोग एज अ बिगनर काफ़ी आसान हो जाए और ज़्यादा कुछ झंझट ना करना पड़े बनाने बनाने में। तो हम कोड एडिटर कौन सा यूज़ कर रहे हैं आप सबको पता है, हम V S V S code use करने के लिए जा रहे हैं। तो आराम से आप यहाँ पे न्यू विंडो खोल लीजिए। तो यहाँ पे न्यू विंडो पे फिर क्या करना है, हमें एक फोल्डर ओपन करना है। तो चलिए हम यहाँ पे एक नया फोल्डर बना लेते हैं। कौन सा फोल्डर, फोल्डर का नाम दे देते हैं PDF सर्ट, कुछ भी नाम दे दीजिए और क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए और फिर ओपन। ओके, तो यहाँ पे अब न्यू न्यू फाइल पे क्लिक करना है। अगर आपने वी एस कोड नहीं है आप नोटपैड में भी बना सकते हैं, लेकिन काफ़ी दिक्कत होगी उससे। तो आराम से अब हम यहाँ पे न्यू फाइल पे क्लिक करेंगे और इसका नाम हम धरेंगे index dot H T M L. जी हाँ, तो ये हमारा जो होगा वो HTML का फाइल होगा जो कि ऑटोमेटिकली index dot H T M L है, तो रूट के डॉक्यूमेंट में ये खुल जाएगा। तो अब यहाँ पे एक्सक्लामेशन मार्क दीजिए, किधर गया अपना एक्सक्लामेशन मार्क, ये रहा, और टैब दबा दीजिए खड़ाक से। तो जी हाँ, अब यहाँ पे ये सब अपने आप ये HTML में फॉर्मेट हो गया। मैं आपको कुछ नहीं समझाने जा रहा हूँ कि ये क्या कैसे है। तो टाइटल में गेट लिख दीजिए, गेट सर्टिफिकेट, कुछ भी आप डाल सकते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ padhega india. ओके, तो यहाँ बॉडी में हमें क्या करना है, हमें जैसा कि आपने देखा कि यहाँ से PDF-lib का हम ये मिन वाला जो है ये वाला इंक्लूड कर देंगे। तो कंट्रोल सी या राइट क्लिक करके आप कॉपी कर लीजिए और यहाँ आ जाइए और हमें स्क्रिप्ट डालना है, तो स्क्रिप्ट एस आर सी और ये वाला जो लिंक है ये हम यहाँ पेस्ट कर देंगे। या तो आप इसे डाउनलोड करके भी डायरेक्टली इंपोर्ट कर सकते हैं या तो वैसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए एक हम हेडर बना लेते हैं, हेडर, और इसमें नाम दे देते हैं गेट योर सर्टिफिकेट। ऑलराइट, ऐसे ही अभी देखने के लिए। और फिर उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी मित्रों किस चीज़ की, ये यहाँ एक्सटेंशन वाले बटन पे क्लिक कीजिए और ये लाइव सर्वर है ना, ये जो हमारे ऋत्विक दे भैया ने बनाया है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपको ऋत्विक दे भैया। आप पता है मेरा वीडियो नहीं देखोगे लेकिन फिर भी बहुत बहुत धन्यवाद। ये मस्त सा है, आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है बस, उसके बाद सब सर्वर चलेगा अपना चंगा सी।
ओके, तो चलिए आप इंस्टॉल कर लीजिएगा इसको। इसको इंस्टॉल करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ जब आप राइट क्लिक करके इसको ओपन विथ लाइव सर्वर कर दीजिएगा। तो मित्रों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि या ये आ गया हमारा गेट योर certificate. तो फटाक से आ जाइए, अब हम यहाँ पे अपना वाला स्क्रिप्ट डालेंगे, स्क्रिप्ट एस आर सी, जिसका नाम हम धरते हैं इंडेक्स डॉट जे एस। और अब कंट्रोल या कमांड क्लिक कीजिए इस पे और क्रिएट फाइल कर दीजिए। ये शॉर्टकट तरीका है, बहुत लोग इसे नहीं जानते हैं। तो अब इसको ये काम कर रहा है, तो चेक करने के लिए हम लिखते हैं console dot log hello bitch. Okay, नहीं ठीक है, बी I T C H. तो अब आप कंसोल कैसे खोलिएगा गाइज, यहाँ पे राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट कीजिएगा या कमांड शिफ्ट आई से भी आप कंसोल खोल सकते हैं। तो ये देखिए ये आ गया है हमारा हेलो हेलो बिच। हाँ थोड़ा सा जूम कर देते हैं, हेलो बिच, ठीक है। तो चलिए, और हमारा ये लाइब्रेरी भी सेटअप हो गया है। तो इससे हम कंफर्म करने के लिए क्या कर सकते हैं, तो इसे हम कंफर्म करने के लिए PDF lib जो है इसका PDF, PDF lib, तो ये देखिए ये यहाँ पे हम जो जब टाइप करेंगे तो इसमें सारे जो भी फंक्शन हैं वो हमें यहाँ पे दिख जाएंगे, cache, invalidate, PDF image, blah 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 और भी बहुत कुछ। तो मित्रों हमें सबसे पहले क्या करना है, अब हमने तो यहाँ पे सब कुछ सेटअप कर लिया है, लाइब्रेरी सेटअप कर लिया, स्क्रिप्ट वाला सेटअप कर लिया। तो चलिए अब हम ये जो सर्ट है हमारा PDF, आप Github से ये डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप अपना नहीं बनाना चाहते हैं तो सीधे आइए यहाँ पे कॉपी कर दीजिए, ये यहाँ पे ड्रैग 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 हो जाएगा, इसको क्लोज़ कर दीजिए, इसको क्लोज़ कर दीजिए। हम PDF में डायरेक्टली नहीं एडिट करने वाले हैं। तो ये हमारा यहाँ पे PDF आ गया है। तो यहाँ पे मैंने ये सफारी में खोल लिया क्योंकि क्रोम में कुछ प्रॉब्लम आ रहा था। ओके, तो हेलो बिच हमने लिखा था लेकिन हेलो बिच से काम नहीं चलने वाला है, तो हमें, हम इसमें प्रॉमिस प्रॉमिस कट्टी बट्टी का बहुत यूज़ करने वाले हैं। तो इसीलिए चलिए अब हम आराम से क्या कर लेते हैं। Okay so guys now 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 no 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 तो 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 तो, तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक फंक्शन बना लेते हैं कॉन्स्ट कॉन्स्ट, और ये फंक्शन होगा एसिंक, और हम एसिंक और अवेट का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसमें प्रॉमिस होगा, तो promise async await then res, ये सब का ज़्यादा आपको समझने का ज़रूरत नहीं है। मैं अलग से एसिंक अवेट ये सब पे वीडियो बना दूंगा जब JavaScript का कोर्स भी आएगा, आप लोग के लिए आएगा ज़रूर, सब कुछ आने वाला है जिसमें डिटेल से होंगी सब चीज़ें। तो सबसे पहले लाइक इस फंक्शन का हम नाम देते हैं generate P D F is equals to, अब हम इसमें एसिंक लगा देते हैं और इसमें हम जो है जो यूज़र का नाम है वो पास कर देंगे, तो यहाँ नेम लिख दीजिए और ये हम इसे एरो फंक्शन बना देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं। तो अब हमें एक चीज़ और करना होगा कि हम डायरेक्टली ये PDF-lib भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन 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 हम इसे डी स्ट्रक्चर कर देते हैं, इसीलिए कॉन्स्ट। तो जो जो चीज़ हमें सबसे पहले पीडीएफ जो डी स्ट्रक्चर करेंगे वो होगा PDF डॉक्यूमेंट। इससे हम डॉक्यूमेंट जो है एडिटिंग वगैरह इस मेथड से होगा, इस फंक्शन से होगा। फिर उसके बाद हम कलर भी यूज़ करेंगे तो आरजीबी, और बस इतना काफ़ी है I guess. Is equals to PDF lib, L capital है, एल आई बी। तो ये हो गया गाइस। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम चलिए फेच करेंगे। क्या फेच करेंगे, हमारा जो ये वाला जो certificate है इसे हम फेच करेंगे, मतलब कि इसे डाउनलोड करेंगे। कहाँ, अपने कोड में, घर में नहीं। तो सबसे पहले आइए तो हम क्या करते हैं, कॉन्स्ट इसका नाम देते हैं हम E X bytes, existing bytes। तो हम इसे लाइक बाइट में अरे का जो बाइट होगा वो बाइनरी टाइप में, ताकि हम उसे एडिट कर सके। इसके डॉक्यूमेंटेशन में सब कुछ ऐसा दिया है, तो उसी तरह से हम इसे कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे किसका, अवेट का, ताकि ये वेट करे कब तक, जब तक हम जो ये फेच वाला है, फेच क्या करना है, हमारा जो यूआरएल है डॉट स्लैश जो भी आपका यहाँ ये नाम होगा सर्ट डॉट PDF, वो यहाँ डाल दें सर्ट डॉट PDF, तो हमारा PDF फेच हो जाएगा। उसके बाद हम डॉट देन फेच होने के बाद हमें क्या करना है, जो रिस्पॉन्स होगा उसे हम क्या करेंगे, अरे बाइट्स में कन्वर्ट कर देंगे। तो रेस डॉट अरे बफर, ठीक है। तो ये एक फंक्शन है, तो ये बिल्ट इन फंक्शन है, ये इस लाइब्रेरी से इसका कुछ लेना देना नहीं है। तो ये यहाँ आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से हो गया। ये अगर हमने रिटर्न नहीं लिखा है, या तो हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं, ये ऐसे आ जाएगा और यहाँ पे हमें फिर रिटर्न लिखना होगा। तो ये इस तरह से भी ये जो है फिर हमारा ये जो बाइट होगा, जो भी हमारा फेच किया हुआ डेटा आएगा जो डॉक्यूमेंट से निकलेगा। तो चलिए हम एक बार इसे कंसोल लॉग करके वेरीफाई कर लेते हैं। एक्स बाइट्स, तो कंसोल किधर खुलेगा भैया? तो बुद्धू महाराज ये काम क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि हमने ये जो जनरेट PDF का फंक्शन है वो नहीं रन कराया, तो इसे रन भी कराना होगा। तो जनरेट PDF, तो ये यहाँ पे देखिए हमें अरे का ये बफर मिल गया है, ये बफर बाइनरी वाला मिल गया है। तो अब हम इसे अपना ये जो PDF वाला फंक्शन है इससे हम अब PDF डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप इनके वेबसाइट पे जाइएगा तो सारा इंस्ट्रक्शन है कि कैसे कैसे डॉक्यूमेंट बनाना है, कैसे कैसे फॉन्ट यूज़ करना है। तो मैं आप लोग को यहाँ पे समझा दे रहा हूँ। तो इसमें पूरा है, आप इमेज वगैरह कैसे एम्ड कर सकते हैं, पूरा सब कुछ है, एस वी जी भी है, सब कुछ एक नंबर ये चीज़ है कस्टम फॉन्ट। तो मैं आपको कस्टम फॉन्ट भी यूज़ करने के लिए इसमें बताऊंगा। तो बस ये बेसिक सा होगा। तो ये देखिए ये एस वी जी वाला एग्जाम्पल है, तो बस इसे हम क्लोज़ कर देते हैं। तो आ जाइए, ये हमारा certificate आ गया इधर। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें एक डॉक्यूमेंट बनाना है। तो इसको हम, इसका हमारे पास कोई काम नहीं, तो रिमूव कर दीजिए। तो हम वही करेंगे, const PDF doc, PDF, अरे यार PDF doc doc is equals to PDF document. तो ये एसिंक फंक्शन है, तो ये अवेट यूज़ करेंगे हम फिर से, PDF document dot load. इसमें ये ऑटो कंप्लीट नहीं आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ ऐसे जाके ये इंपोर्ट किया है। अगर npm से करते तो ये ऑटोमेटिकली सब कुछ ले लेता। तो यहाँ पे ये जो हमारा ई एक्स बाइट है जो हमने यहाँ पे फेच किया, तो ये वाला जो हम PDF है इसे हम यहाँ पे करेंगे, मतलब शो कर देंगे। तो चलिए ये हमारा PDF डॉक बन गया है। तो अब हमें ये PDF को शो करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, तो हमें इसे डेटा यूआरआई में बदलना होगा। डेटा यूआरआई मतलब कि ये एक हमें यूआरएल दे देगा जिसे हम एम्ड कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे भाई साहब, तो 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 तो, तो बड़ा आसान सा है ये। तो इसे हम क्या करना है, कॉन्स्ट यूआरआई कुछ भी नाम डाल दीजिए इसका, URI is equals to await. फिर से हर जगह इसमें अवेट हो रहा है, इसीलिए हमने ये एसिंक फंक्शन बनाया। आप then now ये सब का भी यूज़ कर सकते हैं। तो PDF डॉक जो है हमारा, इसमें doc dot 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 dot, उसके बाद सेव एज बेस 64, और फिर इसमें हम क्या करेंगे, ये जो डेटा यूआरआई है, यूआरआई ट्रू कर देंगे, ठीक है। तो अब हमें ये यूआरएल मिल जाएगा, तो ये यूआरएल मिल जाएगा। तो अब अब हमें इसे दिखाना है, तो हम आई फ्रेम या एम्ड का यूज़ कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे आई फ्रेम का यूज़ करेंगे। तो आई फ्रेम, तो ये यहाँ पे आई फ्रेम आ गया हमारा, सोर्स कुछ नहीं डालना है। तो यहाँ पे हम आईडी डाल देते हैं, ID equals to my PDF, कुछ भी डाल दीजिए, माई PDF आ गया यहाँ पे। और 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 अब हमें इसे दिखाना है, तो हम वही यूज़ करेंगे, document dot query selector, and जो हमारा आईडी है उसको हैश से सेलेक्ट करते हैं माई PDF, और फिर इसका जो हम एसआरसी है, जो सोर्स वैल्यू है, वो उसको हम क्या कर देंगे, जो यूआरआई है वो।
तो ये देखिए, ये हमारा PDF ये यहाँ पे दिख रहा है। तो आप इसमें हाइट विड्थ डाल सकते हैं। तो चलिए हम इसमें डाल देते हैं height is equals to 500 pixel. तो ये देखिए ये बड़ा हो गया। और विड्थ कितना डालते हैं, विड्थ ये डाल देते हैं 300 पिक्सल, 400 कर देते हैं। तो ये मस्त सा आ गया। नहीं, ये भी 500 करेंगे। तो चलो ये, ये हो गया अपना। तो चलिए अब हम देखते हैं कि इसमें जो यहाँ पे हम इसमें टेक्स्ट अब कैसे ऐड करेंगे। तो मित्र, तो, तो, तो मित्रों अब वक्त आ गया है कि हम फॉन्ट भी लगा लें। तो फॉन्ट के लिए हमें फॉन्ट पहले डाउनलोड करना होगा। तो फॉन्ट डाउनलोड करने के लिए fonts dot Google dot com पे पधारें और यहाँ आप जाइएगा तो आप यहाँ पे ढेर सारे आपको जैसा भी जो भी फॉन्ट लगे, तो वहाँ पे जो कैनवा पे जो फॉन्ट था वो उसका नाम था सेंचेज, कुछ ऐसे करके नाम था, S A N C H. तो ये वाला जो फॉन्ट था, ये वाला फॉन्ट, हाँ ये वाला, हाँ हाँ, तो इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अब आप देखिएगा कि डाउनलोड फैमिली है, तो डाउनलोड फैमिली पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ अलाउ मारिए, क्रोम में ये हो जाएगा डाउनलोड। तो ये देखिए ये यहाँ हो गया है डाउनलोड। तो चलिए अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो ये आ गया, ये आपके में जिप में होगा तो एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा। तो ये जो हमारा रेगुलर वाला वर्जन है इसे हम अब क्या करेंगे, इसे हम अब उठा के डाल देंगे इधर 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 इधर, किधर भाग गए रे, ओके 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 आ जा बेटा। तो ये जो है हमारा फॉन्ट यहाँ आ गया है। कोई सा भी फॉन्ट यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जैसे बताया कि काफ़ी सारे फॉन्ट्स हैं। ओके, तो चलिए अब हमें फॉन्ट को कैसे लगाना है। तो सबसे पहले जो ये नाम है आप इसका कॉपी कर लीजिए, एंटर दबाइएगा, कंट्रोल ए कंट्रोल सी, फटाक से कॉपी कर लेना है। और जैसे हमने यहाँ पे ये फेच किया उसी तरह हमें फॉन्ट को भी फेच करना होगा। जी हाँ, कैसे हमने फेच किया, कैसे हमने फेच किया, तो सीधा सीधा कॉन्स्ट फेच, मतलब ये फेच क्या कर रहा है, ये एक एच टी टी पी रिक्वेस्ट मार रहा है इस पे और इसको डाउनलोड कर दे रहा है। बहुत ही सिंपल, ई एक्स फॉन्ट कुछ भी नाम डाल दीजिए, वही वेट लगाइए, वेट करो जब तक फेच हो जाएगा। और फिर ये डॉट स्लैश मतलब करेंट डायरेक्टरी, अगर आप कोई फोल्डर में रखना चाहते हैं तो उस फोल्डर का लोकेशन डाल दीजिए और फिर डॉट देन मारो और वही R E S equals to और ये मार दो, अब यहाँ रिटर्न कर दो रेस डॉट अरे बफर, तो हमारा जो अरे बफर वाला है वो इस एक्स फॉन्ट में सेव हो जाएगा। तो और हमें एक चीज़ गाइज क्या करनी है, यहाँ हमें इंपोर्ट करना होगा, जो फॉन्ट है उसके लिए भी सेम चीज़ है, तो इसको हम एक बार ये कर लेते हैं डुप्लीकेट, और यहाँ पे जो हमें है थोड़ा सा चेंज करना होगा। तो ये यूआरएल सब मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो यहाँ से ये हम रिमूव कर देते हैं। तो ये वाला जो है ये हमारा फॉन्ट किट का यूआरएल होगा, ये हमने इंपोर्ट कर लिया। और तो चलिए अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको इनिशियलाइज़ करना है। कैसे हम इनिशियलाइज़ करेंगे, तो लिखते हैं हम यहाँ, आप आगे भी नीचे भी, तो यहाँ हम इनिशियलाइज़ करते हैं P D F doc dot what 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 क्या था क्या था क्या था, register R E G I S T E R register font kit, font kit register हो जाएगा इससे। और जो फॉन्ट किट का नाम है वो भी हमें यहाँ इसमें फॉन्ट किट जो हमने लाइब्रेरी इंपोर्ट किया वो भी यहाँ पास करना होगा। ओके, तो बस ये हो गया हमारा। अब हम फॉन्ट को एम्ड कैसे करेंगे, तो एम्ड करने के लिए बड़ा सिंपल सा है, कॉन्स्ट जो भी आपका नाम है माई फॉन्ट, यहाँ पे ये लिख दीजिए, और यहाँ अवेट, अवेट नहीं अवे, अरे यार await, oh fuck, await P D F doc dot embed font. तो ये क्या करेगा, जो हमारा फॉन्ट है उसको एम्ड कर देगा, जो हम एक्स फॉन्ट, एक्स फॉन्ट है या फॉन्ट बाइट्स है, कुछ भी आप इसको बुला लीजिए। ओके, और फिर अब हमें यहाँ पे जो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि यहाँ पे मल्टीपल पेजेस भी गाइज आ सकते हैं। अरे मैंने स्पेलिंग गलत लिख दिया, तो सही से ये लिख लेना, R E G I S T E R register font kit. ओ ओ हो हो ओ हो हो, तो पता चल गया कि हमें कि थोड़ा रिसर्च करने के बाद कि कहाँ हम गड़बड़ी कर रहे हैं। तो ये जो है हमारा PDF, ये हम तभी फॉन्ट को एम्ड कर पाएंगे जब हमारा PDF डॉक्यूमेंट लोड हो पाएगा। तो यहाँ पे हमें डालना होगा। तो चलिए, तो गाइज इसे भी नीचे डालना है हमारा, जो ये पहले हमारा डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाएगा PDF डॉक। कितना बुद्धू हूँ मैं, ये PDF डॉक यहाँ डिफाइन करा और PDF डॉक देखो इधर इधर बेटा मैं लगा रहा हूँ, वाह वाह जियो, चलो कोई बात नहीं, तो होता है बड़ी बड़ी शहरों में छोटी छोटी बातें होते रहती हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमारे पास जो ये पेज है मल्टीपल पेजेस हो सकते हैं, तो इसीलिए हमें सबसे पहले पेज लेना होगा। तो <laughs> const page is pages pages pages, तो ये पेजेस होंगे तो हमारा जो PDF डॉक्यूमेंट होगा उससे हम गेट पेजेस वाला फंक्शन लेते हैं और ये जो है ये हमारा जितना टोटल पेज होगा वो बता देगा कितना पेज है, ये एक अरे बना देगा। तो const first page, first P लिख दीजिए, PG first page is equals to pages, ये पूरा अरे है और इसमें से पहला वाला जो हम हैं वो ले लेंगे, है ना। हाँ, और फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, इस फर्स्ट पेज को हमें एडिट करना है, तो हम first PG dot draw text, आप कोई भी फंक्शन यूज कर सकते हैं, आप यहाँ पे ड्रॉ इमेज वगैरह सब कुछ लगा सकते हैं, लेकिन हमें बस अभी थोड़ा सा ड्राइंग बनाना है, ड्राइंग बनाना है जी हाँ। तो ड्रॉ टेक्स्ट और जो भी हमारा सबसे पहला आर्ग्यूमेंट हम यहाँ पास करेंगे, जो भी नेम है, तो नेम हमने यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे हमने लिया है, किधर गया ये फंक्शन हमारा, जो ये एसिंक फंक्शन है, यहाँ पे हम नेम ले रहे हैं, ओके। और तो यहाँ पे चलिए हम नेम पास कर देते हैं, अच्छा बच्चा नहीं, इस बार चलो हम गंदा बच्चा करते हैं, गंदा बच्चा, ओके। ऐसे नेम आ गया हमारा। तो अब ये नेम पास हो रहा है, यहाँ नेम भी आ रहा है, तो नेम आ गया। तो सबसे पहले हम इसमें x और y कोऑर्डिनेट्स देंगे। तो x, x कैसे होता है गाइस, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो x जो है इस डायरेक्शन में आया और y जो है उस ऊपर ऊपर नीचे डायरेक्शन में आया और y ऐसे ऐसे आया हॉरिजॉन्टली, ओके। तो x का डायरेक्शन हम देते हैं पहले, x का जो डिस्टेंस है वो दे देते हैं, लाइक हंड्रेड डाल के देखिए आप, आपको ये, आप कोई सॉफ्टवेयर से इसे कैलकुलेट भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे से नहीं हो पाया है, इसीलिए मैं अपने अंदाजे से थोड़ा घिसकाता फिसकाता इसमें लग गया मैं। ये देखिए ये यहाँ पे आ रहा है, तो हमें और इधर साइड करना है, तो ये वाई डायरेक्शन में होगा। इधर कॉर्नर से जो है हमारा, कॉर्नर से जो डायरेक्शन वाला है वो डायरेक्शन तेरी मेरी तीरा मीरा सब स्टार्ट होता है, तीर इधर से जाएगा। तो थोड़ा सा x से x और ऊपर करना है, तो चलिए इसे हम इंक्रीज़ कर देते हैं, तो 300 करते हैं, चलिए 300। और y जो है y कितना कर देते हैं, 270। तो ये देखिए ये यहाँ पे हमारा कितना एकदम परफेक्ट इस जगह पे आ गया है। तो आप ऊपर नीचे करके देखिएगा, मैंने ऑलरेडी कर लिया था, तो आप लोग से कुछ छुपाना अच्छी बात है नहीं। तो आइए अब हम इसमें अपना फॉन्ट लगा सकते हैं। तो साइज़ जो है वो साइज़ हमारा रहेगा 58, आपको जितना बड़ा बड़ा चाहिए उतना बड़ा बड़ा लगा दीजिएगा। तो गंदा बच्चा बहुत बड़ा दिख रहा है अब, बहुत बड़ा, हाँ हाँ। तो अब यहाँ पे हम फॉन्ट जो है जो भी आपका फॉन्ट यहाँ पे नाम होगा, किधर गया माई फॉन्ट, आप कुछ भी नाम डाल सकते हैं, माई फॉन्ट। तो ये देखिए ये आ गया, ये है हमारे अपने फॉन्ट में गंदा बच्चा, जिस फॉन्ट का क्या नाम है यार, शेंजन, शेंशेज, व्हाटएवर। तो अगर आप इसको कलर डालना चाहते हैं इसमें, तो आपको आरजीबी के कलर को परसेंटेज में बना के डालना होगा। हमने यहाँ पे देखिए आरजीबी वाला फंक्शन इंपोर्ट किया है। आप डायरेक्टली इसमें हेक्स कलर hash F F F red green blue ऐसा नहीं कर सकते हैं HTML के तरह। तो मैं आराम से इसमें ये जो कलर है वो पेस्ट कर दूंगा। ये कलर आपको काफ़ी सारी वेबसाइट है, आप जस्ट सर्च कर लीजिएगा hex to R G B percentage. तो ये हमारा बन गया सर्टिफिकेट। जी हाँ, तो काफ़ी शानदार लग रहा है ये। तो बस अब हमें यहाँ पे और हम आगे अब इसको डाउनलोड वाला बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको कस्टमाइज़ करके प्रीव्यू दिखा सकते हैं और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। यूज़र यहाँ से भी डाउनलोड कर सकता है, लेकिन हम चाहते हैं जब यूज़र बटन पे क्लिक करे तो down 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 download हो जाए। तो इतना तो हमने PDF तो एडिट कर लिया भाई, और यूआरआई भी है ही हमारे पास। तो आराम से अब चलिए हम देखते हैं कि कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और हम एक चीज़ कर सकते हैं यहाँ पे, अगर आपको सिर्फ यूआरआई ओपन करना है, विंडो डॉट, अरे यार ओपन, और जो हमारा यूआरआई है वो डाल दीजिए। पॉपअप ब्लॉक कर दिया इसने, तो ये देखिए ये पॉपअप खुल गया हमारा। तो ये यहाँ पे प्योर PDF है, आप इसको क्या कर सकते हैं, ओके। तो ये है हमारा यूआरआई, तो डेटा यूआरआई। तो आराम से चलिए अब हम तो मित्रों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तो ये था हमारा Part 1, जहां हमने जनरेट किया certificate, वो भी JavaScript में, और PDF भी बना दिया उसका। हा हा हा। तो एक्चुअली अब हम Part 2 में क्या करने वाले हैं, Part 2 जल्द ही आ जाएगा। तो आप लोग कमेंट में बताइए Part 2 चाहिए कि नहीं। अगर नहीं चाहिए तो मैं नहीं बनाऊंगा, अगर चाहिए तो हाँ ज़रूर बोलना। और, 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 और हाँ, तो Part 2 में हम बनाने वाले हैं कि ये वेबसाइट का जो फ्रंट एंड है, ये जो हम डिज़ाइन है वो HTML CSS में बनाएंगे, और इसमें हम डाउनलोड वाला फीचर भी इम्प्लीमेंट करेंगे कि यूज़र जब ये गेट certificate बटन पे क्लिक करे तो certificate डाउनलोड हो जाए। और तो और इस वेबसाइट का सुंदर यूआई है, साथ में साथ इसके साथ और हमने इसमें डार्क मोड का भी फीचर ऐड कर रखा है। जैसे हम डार्क मोड इनेबल करते हैं अपने कंप्यूटर या फ़ोन में, तो ये वेबसाइट भी हमारा डार्क हो जाता है। तो बस I hope कि आपको ये वाला पार्ट पसंद आया हो, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। अगर नहीं पसंद आया तो नीचे कमेंट लाइन खुली है आपके लिए, गालियां 24 घंटे चलेंगी। और अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं Patreon dot com slash creative J E पर।